हाई गाईज कैसे हो आप सब को मेरी तरफ से राम राम गुड मोर्निंग बई मैंने आज बनाया है पाइदान देखे वेश्ट कपडों से जो की हम घर में ये सोचते हैं कि ये पुराने हो गए हैं इनको फैंक देते हैं परन्तु इनको हमें कभी भी फैंकना नहीं चाहिए त रजाई का जो पहले का वाइट चाड़ होता था वो तो ये मेरा पुराना हो गया था मैंने इसको बगएर कैंची के यूज किये इससे लीरे बनाई हैं आप लोग देखी रहे होगे इसमें मैंने बिल्कुल भी कैंची का यूज नहीं किया है और ना ही मसीन का यूज किया ह जो कि उसकी सिलाई की है और आज मैं डूरमेट बना रही हूँ तो आप लोग देख लीजिए कैसे बनता है डूरमेट ये मैंने सारी लीरे पाड़ ली हैं इसमें से अलग अलग कर दी हैं लीर फाड़ने के बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि मैंने कैसे बनाया है ये देखिए मैंने बिल्कुल भी कैंची का यूज नहीं किया है हाथ के साथ ही पतली पतली लीरे फाड़ी हैं और ये बहुत ही आसान सात्री का है डूरमेट बनाने का ये देखिए बिल्कुल आराम से फट रही है लीरे ये निकी कोई जोर जबर जस्ती हो रही है ये देखो क्योंकि ये तो वैसे भी सुत्ती कपड़ा सुत्ती कपड़ा आराम से फट जाता है आज से पहले आपने कभी भी ऐसा डूरमेट नी बनाया हुआ क्योंकि वेश्ट कपड़े हम फैक देते हैं और उनका यूज नी करते हैं तो मैंने इनका यूज किया है और पैर भी अच्छी तरह से साफ हो जाते हैं और मसीन के साथ दो तो उसमें भी दूल जाते हैं हाथ क पाड़ ली हैं और इनको ऐसे बटा दे दिया है जो की रोल रोल बनाते हैं वो लगा दिया है जैसे जोड़ी बाटते हैं ऐसे ये देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से कर लिया अलग अलग तीन ली रेली थी मैंने ये सब को अलग अलग से चोटे चोटे से बंडल बना लिए हैं अर्न कि अम लगु को कीई यह ऑग निचे को में असी के साथ बांद जा सकते में नहीं की मैं यह अपनी घुरी है जो कि मैंने इसको हमने ऐसे तयार करना जैसे की रसी उती है रसी तो आप लोगों को पता ही होगा रसी कैसी होते हैं उसमें बट से पड़े होते हैं तो ये मैंने सारे को तयार कर लिया है ऐसे दो तो देखो तयार हो गए हैं और नीचे तीन तो ये बहुत सारी लीरे फाड़ थी मैंने उनी से बना रही हूं मैं ये हाथ के साथ इसको आराम से रसी की तरह बट दिया जा सकता है ये निकी किसी चीज की जरूरत पड़े गिए देखिए मैंने भी तो हाथ के साथ ही इसको बट दिया है और फिर ये मैंने इन तिनों को अलग से एक साथ कठा गाट कर दी है क्योंकि ये तिनों अलग अलग थी अब मैंने जैसे कि हम अपने बालों की चोटी गूटते हैं इसको ऐसे ही गूंतना स्टार्ट किया है किसी और तरह से नहीं, बिलकुल जैसे हम अपने बालों की चोटी गुटते हैं ऐसे ही, देख लीजिए आप मैं भी ऐसे ही पर थोड़े से इसमें बट होने की वज़े से थोड़े ये बार बार सुलजानी पड़ते है क्योंकि ये उलज जाती है बट की वज़े से तो ऐसे ही करके मैंने ये दो बना ली थी, लम्बी लम्बी, ये देखिए, बिल्कुल आसान है बनाना, ये नहीं कि कोई मुश्किल काम है, और ना किसी चीज चीज की जरूरत पड़ती है, ना केंची की, ना मसीन की, कई लोगों को तो जैसे की मैं मसीन से बनाना पड़ता है परन्तु ये हाथ से ही अच्छा बन जाता है ये देखिए कि अच्छा बन जाता है ये देखिए दोनों गुत के तैयार है और इनका जो जोड था उसमें गाट तो लगा नहीं सकते ये मैंने सुईन धागे से इसको जोड दिया है जो की जोड लगा दिया है गाट में तो अलग से गाट दिर्कती और पैर में हम डोर मेट में गाट लगाते तो वो चुपती क्योंकि बगार जोड के तो कोई चीज बनती नहीं है इसलिए मैंने ये सुईन के साथ ही सील दिया था तो ये देखिए जो पिछे से इससा था उसको मैंने ऐसे फरस पे रखके गोल गोल जमीन पे ऐसे हाथ के साथ जैसे हम चोटी उती है तो चोटी की तरह ही इसको नहीं हो जाता इसको हमने बिल्कुल देखो अच्छी तरह से हाथ के साथ दबा के सारा एक साथ कर दिया है और अब मैं यहां से सुई धागे के साथ ही इसको यहां इसके साथ अटेच कर दूँगी जो की यह गांट तो लगती नहीं है ये मैंने इसको बंद कर दिया है यहीं पर ये देखिए और अब मैं इसको दोनों को एक साथ सुई के साथ ऐसे सीलते सारे इसको डूर मेट को अटेज करती चली जाओंगी ये देखिए दो दो को ऐसे अटेज करना है सुई धागे से मसीन इसको चलेगी नहीं क्योंकि ये कर दिया है कि इसमें सुई दागे का ही यूज किया है और वेश्ट कपड़े का बाकि किसी चीज का यूज नहीं किया है और ये इतना अच्छा डोरमेट बन जाएगा बिलकुल मजबूत ये लोग देखिए मैंने सारा सील दिया है इसको तो लाश्ट में जो बीच में सिलाई ही है वो ही सिलाई लगा रही हूँ ये देखिए बिलकुल अच्छी तरह से सिल गया ये अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को और ये बनाने में बहुत मैनत लगती है ये निकी आसानी से बन जाता है थोड़ा सा टाइम तो लगता है अगर हम हाथ से कोई काम करते है मसीन से काम जल्दी हो जाता है परन्तु हाथ के साथ थोड़ा सा लेट उता है काम